सोशल मीडिया पर आई दिन कुछ न कुछ तेजी के साथ वारल होता रहता है लिकिन कुछ तस्वीरें और कुछ वीडियो जिसी होती है जो दिल को छूजाती है जी हाँ, आज हम एक ऐसी वीडियो आपको दिखानी जा रही है जो की चन्दॉली जिले से है जाए कि स्कूल की तस्वीरे सोशल मीडिया पर लोगों को भावुक कर रही है चंदौने के सरकारी कमपोजर स्कूल के छोटे छोटे बच्चे अपनी टीचर को फेरवल देते वक्त रोप पड़े कारण ये है कि इन बच्चों के सिक्षा का किसी दूसरे जिले में ट्रांसफर हो गया नन्य से बच्चे अपनी सिक्षा को जाने नहीं देना चाहते शायद यासू इसी इच्छा के परियाए है चंदौने जिले के चक्या स्थित कंपोजिस स्कूल के टीचर शिवेंद सिंग का ट्रांसफर अब दूसरे जिले में हुआ तो उनके स्टूडेंट्स की आँखों में आस हुआ गए शिवेंद सिंग बगेल 7 सितंबर 2018 से लेकर 12 जुलाई 2022 तक इस स्कूल में बच्चों को पढ़ाते रहे शायद यहीं उनकी कमाई थी कि जब उनका ट्रांसफर हुआ तो बच्चे भावुक हो गए और गले लगा कर जोर जोर से रोने लगे गाओं के सबाने घरों से आने वाले बच्चे अपनी सिक्षक को जाने नहीं देना चाहते थे लेकिन आना जाना तुनियम है बच्चों को समझाते शिवेंद्र भावुक होकर इतना ही कह पाए कि मन से पढ़ना खूब तरक्के करना हमें छोड़ कर मत जाओ सर जी और रोनी लगे बच्चे पाव नहीं लगे बच्चे पलो ना मैपका नहाद. में पका ढुड हो! में को प्रूदी का ढुड एक ढुड हो तेसे स्वेब दॉड है भनल मुड को सिरुड हो आसे स्वेब बहाई चीन मैं विहाँ, sem Cake में फिरिंग तो वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और अमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें